लड़का बनकर रहो तो सब कुछ माफ है, लड़की बनकर रहो तो लोग जीना दोभर कर देते हैं। ये कहाँ का इंसाफ है? अब ये देख लो, तुम रात बाहर गुजार कर लौटे हो, लेकिन असल में तो तुम लौटी हो। लोग इस बात को कैसे कबूल करेंगे? कबूल कर लेंगे? कभी नहीं। अरे असली बात तो करना ही भूल गया, सुन तो।
आ गए हो तुम। सारी रात तुम्हारी माँ परेशान रही है। भाई अगर रात को नहीं आना होता एक कॉल करके उस बेचारी को बता तो दिया करो। कमाल की है आजकल की नई नस्ल, गैर जिम्मेदार और इंतहाई लापरवाह। जाओ जाके देखो अपनी माँ को।
आंटी बदगुमानी वगैरह सब पुराने दौर की बातें हैं। एक छोटा सा मिसहैप हुआ था, हमने हैंडल कर लिया।
हाँ लेकिन बेटा मेरे बेटे की मंगनी में बदमज़गी तो हो गई ना, अंगूठी इधर उधर हो गई, वो एक अलग टेंशन। लेकिन खुशी के मौके पर इस तरह पुलिस घर में आ जाए मुनासिब बात नहीं लगती।
वैसे आंटी ये रिंग काफी अच्छी है, आपकी शादी की है? ये मैं रख लूं, आप मेरी वाली एंगेजमेंट वाली रख लीजिएगा।
हाँ अगर तुम्हें पसंद है तो ज़रूर रखो, वैसे भी सब कुछ तुम्हारा ही तो है।
Thank you.
सालार बेटा, अमीन का क्या बना?
जी जी आंटी, वो तो मामला सेटल कर दिया था। उसकी नीयत चोरी की नहीं थी, वो तो बख्तू को फंसाने के चक्कर में उसने ये सब कुछ किया। मैंने अंकल से बोला कि वो उसको एक दो हाथ लगाकर काम से फारिग कर दे, खामखा एफ I R कराने की क्या ज़रूरत है।
हाँ ठीक किया तुमने, वैसे भी अगर कोई गलती कर दे तो दिल बड़ा करके उसे माफ़ कर देना चाहिए।
वैसे आंटी ये बख्तू भी खामखा अमीन के साथ लड़ता था, मेरे ख्याल में अमीन के साथ साथ बख्तू को भी काम से फारिग कर देना चाहिए।